Hello friends, welcome in YourPhysicsClass. आज हम देखने जा रहे हैं chapter number one rotational dynamics का ट्वेल्थ नंबर का न्यूमेरिकल। तो ये न्यूमेरिकल है, somehow an ant is stuck to the rim of the bicycle of the wheel of diameter one meter. तो यहाँ पे एक व्हील हमारे पास में है जिसका डायमीटर जो है आपको दिया हुआ है one metre. So let's say कि हमारे पास में ये वाला व्हील है जो मैंने अभी आपको यहाँ पे स्क्रीन पे ड्रॉ करके बताया हुआ है, और इस व्हील के अंदर में जो हमको डायमीटर बताया गया है वो डायमीटर दिया हुआ है वन मीटर का, ठीक है। वन मीटर डायमीटर का मतलब हो गया मुझे यहाँ पे गिवन डाटा लिखने में आसानी हो जाएगी अगर मैं direct radius is equal to zero point five metre लिख दूँ तो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर उसके बाद में हमको इंफॉर्मेशन दी हुई है while the bicycle is on central stand. इसका मतलब है कि ये बाइसिकल का जो व्हील है ना वो फ्री टू मूव है, बस उससे ज़्यादा कुछ और नहीं। The wheel is set, the wheel is set into rotation and attains the frequency of two revolution per second. देखिए ये जब रोटेट होना शुरू करेगा ना तो एक सेकंड में कितना करेगा वो, एक सेकंड में दो चक्कर मारेगा, दो रिवॉल्यूशन, ये एक और ये एक दूसरा है ना, ऐसा इसका मतलब है। तो ये स्पीड अटेन होगी पूरे दस सेकंड में। तो भाई दस सेकंड के पहले क्या कर रहा था, दस सेकंड के पहले वो रेस्ट में था, बराबर है। इसका मतलब इसकी इनिशियल जो स्पीड थी हमारी वो हम लिख लेते हैं N one is equal to zero revolution per second, और बाद की स्पीड जो हम ले रहे हैं वो एन टू बोल रहे हैं, वो है हमारा, अ, टू revolution पर सेकंड, ठीक है। और ये सब हो रहा है टेन सेकंड के अंदर में, तो टी इज इक्वल टू हम ले रहे हैं टेन सेकंड, ठीक है। देखिए जो भी इंफॉर्मेशन हमने लिया हुआ है वो यही से लिया हुआ है। और साथ में बोल रहे हैं एक बहुत ही खास पॉइंट है, विद uniform angular acceleration. इसका क्या मतलब है, अल्फा जो है वो कांस्टेंट रहना चाहिए थ्रू आउट, ओके। तो हमारे पास जो बताया गया वो alpha is equal to constant. इसका क्या मतलब है, अल्फा यदि कांस्टेंट है तो आपको काइनेमेटिकल इक्वेशन यूज करने पड़ेंगे। तो ये तीन में से कोई भी एक इक्वेशन आपको यूज करना है, और कौन सा यूज करेंगे वो अब हम देखेंगे, ठीक है। पर पहली एक बात तो तय है, यहाँ पे अल्फा हमको निकालना है। So get ready to find alpha. Alpha निकालने के लिए बहुत ही सिंपल सा फार्मूला हमारे पास में है। सॉल्यूशन हम लिख रहे हैं alpha equals omega two minus omega one divided by T, ये हमारा फार्मूला है। अब ओमेगा मतलब हो गया टू पाई एन, तो ये मैं लिखा इस प्रकार से, correct, divided by time T. अब इसमें वैल्यू डालेंगे two pi into N two का वैल्यू हमने ले लिए हुए है दो, तो मैं यहाँ पे टू लिख लिया, और ये एन वन का वैल्यू ज़ीरो है तो ये टर्म तो ज़ीरो बनने वाली है, तो हम यहाँ पे नीचे में टाइम लिख लिए टेन सेकंड। देखो टेन सेकंड यहाँ पे टाइम दिया हुआ है जो मैंने यहाँ पे लिख लिया।
अब ये बन जाएगा, कितना बनेगा देखो तो, ये हमारा नंबर बन गया four by ten into pi, इसका मतलब zero point four pi rad per second square. आप बोलोगे सर यहाँ पाई का वैल्यू क्यों नहीं डाला, मतलब नहीं है, क्योंकि पाई निकालना हमारा उद्देश्य नहीं है, बराबर है, ये साधन है, है ना, ये साध्य नहीं है। तो हमको जो चाहिए है वो चीज़ ये number of revolution completed by the ant in this ten second. देखिए अगर एंट यहाँ पे चिपकी हुई है ना, तो इसका मतलब है वो जितने भी revolution एंट करने वाली है उतने ही revolution अपना व्हील भी करने वाला है, बराबर है। तो अब ये नंबर ऑफ revolution निकालेंगे कैसे, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जब ये व्हील एक revolution कंप्लीट करेगा, देखो वन revolution कंप्लीट हो गया, तो यहाँ पे एंगल कितने का शिफ्ट हुआ, एंगल शिफ्ट हो गया हमारा टू पाई रेडियन का। कितने revolution में भाई, इंटू वन कर देता मैं, हाँ, एक revolution में। अब चलो दो revolution हो गए ऐसे मान के चलते हैं, तो थीटा बनेगा हमारा फोर पाई। फोर पाई का मतलब two pi into two revolution, बराबर है। एक revolution में टू पाई, तो दो revolution में फोर पाई, और तीन revolution हो गए, मान लो तीसरे revolution की बात करते हैं तो ये हो जाएगा सिक्स पाई। इसको भी हम ऐसा लिख सकते हैं टू पाई इंटू थ्री। आप गौर करिए, पहले revolution को इंटू वन किया, दूसरे को टू किया, तीसरे को थ्री किया। अगर एन नंबर ऑफ revolution होते जो हमको मालूम नहीं है, तो हमारा थीटा जो है टू पाई तो वैसे ही रहता, इंटू एन बन गया होता, है ना। तो थीटा हमको निकालना है, थीटा निकालने से एन निकल सकता है। तो थीटा वाला फॉर्मूला कौन सा है, आप देख रहे हैं इक्वेशन नंबर टू और थ्री, ये दोनों इक्वेशंस में थीटा मौजूद है, और क्योंकि हमें टाइम टी गिवन है यहाँ पे, तो हम सेकंड इक्वेशन के साथ जाएंगे। आपको समझ में आ रही है ना बात, तो हम सेकंड इक्वेशन के साथ जाने वाले हैं। तो चलो वापस हम जाएंगे, अभी यहाँ नंबर वन दे देता हूँ क्योंकि मैं पहला फाइंडिंग यहाँ पे ले रहा हूँ। ये जो हम हाईलाइट कर देते हैं इस चीज़ को, ये देखिए ये पहली चीज़ हम डिटरमाइन करने जा रहे हैं, तो इसके लिए हमने यहाँ पे नंबर वन लिख लिया है। हाँ, तो नंबर वन पर हम आ जाएंगे और इक्वेशन लिखेंगे theta is equal to omega one T plus one by two alpha T square. Okay, अब थीटा मतलब हो गया टू पाई एन, जो एन अननोन है हमारा। ओमेगा वन का मतलब होता है two pi N one into T, और साथ ही साथ ये एज it is हम यहाँ पे लिख लिए। ओके, फार्मूला लिख लिया, अब वैल्यू डालेंगे। ध्यान रखना वैल्यू डालने की जल्दी नहीं करना, अगर फार्मूला मॉडिफाई करना है तो पहले मॉडिफाई कर लेना और एक साथ सब के सब वैल्यूज डाल देना। तो अभी मैं यहाँ पे two pi N as it is, two pi, अब ये तो एन वन तो ज़ीरो है ना, ये देखो ज़ीरो इंटू टी कर दिया मैंने, हाँ, तो ये तो पूरा ज़ीरो ही होने वाला है, तो ये लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। चलो इसको थोड़ा समय बचा लेते हैं हम, और इसको हम सीधा सीधा ज़ीरो कर देते हैं, plus one by two alpha, alpha का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फोर पाई था, वो हमने यहाँ पे रखा, इंटू टी स्क्वायर, टी हमको दिया टेन सेकंड, तो टी का स्क्वायर हमने ऐसे किया। ये पाई के साथ पाई कैंसिल हो जाएगा। सो क्लियर।
अब चलो n is equal to निकालना है, this is equal to n is equal to ये बन जाएगा 0.4 इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाई, ये टू ऑलरेडी मौजूद है और ये इधर से टू आ गया, इधर मल्टीप्लाई हो गया, राइट है। टू टू ज़ा फोर होता, फोर को काट दिया इसके साथ में, तो ये नीचे में हो गया मेरा टेन, <clears throat> ठीक है ना। अब टेन ने काट दिया हंड्रेड को, ये बन गया मेरा टेन, ठीक है। तो आंसर आ गया हमारा टेन। तो n is equal to ten revolutions, clear है। तो मेरा पहला आंसर आ गया, ये लो फर्स्ट आंसर इज हियर। चलो देख लेते हैं वापस क्वेश्चन की तरफ। ये लीजिए फर्स्ट आंसर है हमारा टेन रिवोल्यूशन, ठीक है। या मैं थोड़ा करेक्शन कर लेता हूँ, ये सेकंड आंसर जो है रूट में होना चाहिए। तो ये फर्स्ट आंसर मेरा टेन रिवोल्यूशन आ गया। अब मैं चलूँगा सेकंड की तरफ में। अब सेकंड क्या कहता है वो देख लेते हैं। जो सेकंड हमारे पास में है ये वाला, उसको हम देखते हैं ये क्या कह रहा है। तो time taken by it for first complete revolution, पहला पार्ट तो इसमें इतना ही बोला है भाई कि आप टाइम निकाल लो कि पहला फर्स्ट कंप्लीट रिवॉल्यूशन होने के लिए समय कितना लगता है, इतना वो पूछ रहे हैं, ठीक है ना। तो सिर्फ पहली एक रिवॉल्यूशन के लिए समय कितना लगता है वो देखने के लिए हम इसको घुमाएंगे बार बार। ये देखो इस तरह से एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट हो जाएगा, तो हम कितना समय लेंगे वो हमको निकालना है। एक रिवॉल्यूशन में हमारा थीटा बन जाएगा theta two pi N, correct है। बस तो हम सेकंड इक्वेशन ही यूज़ कर लेते। चलो यहाँ पर हम नंबर टू डाल देंगे, यूजिंग क्या होगा, थीटा इज इक्वल टू क्या रहना चाहिए हमारे पास, theta omega one T plus half alpha T square, और यहाँ पे टू पाई इंटू वन, ये तो ज़ीरो बनेगा और यह बनेगा one into zero point four pi, और टी की जगह मैं टी वन रखता हूँ, वन का मतलब है वन रिवॉल्यूशन वाला, ठीक है। अब इसको जब मैं सिंप्लीफाई कर दूंगा तो मुझे क्या मिलता है, अब देख रहे हैं पाई के साथ पाई कैंसिल हो रहा है और जो बचेगा वो कुछ इस प्रकार से two into two divided by zero point four is equal to T one square. Okay, इससे क्या मिला, T one is equal to, अब देखो इसने इसको काटा तो ये बन गया टेन, मतलब रूट टेन सेकंड, करेक्ट है। तो टी वन आपको मिला रूट टेन सेकंड। देखिए सेकंड का फर्स्ट आंसर आपको क्या मिला, मिल गया आपको आंसर सही। अब हमें चाहिए टी लास्ट। अब ये टी लास्ट क्या चीज़ होती है, चलो टी लास्ट के लिए समझते हैं। सबसे पहले मैं वापस से एक व्हील ले लेता हूँ। जो हमारा व्हील था वो कुछ इस प्रकार का था, वो हमने व्हील ले लिया है। अब इस व्हील का रोटेशंस देखिए क्या होता है। अगर मान के चलिए कि इसका फर्स्ट रोटेशन जो है वो यहाँ से हम शुरुआत कर रहे हैं, ये रेडियस है हमारी आर, और यहाँ पे एंगल बन रहा है शुरुआत का ज़ीरो। तो यहाँ से एक रोटेशन कंप्लीट हो गई है, दो रोटेशन कंप्लीट हो गई है, समय लगातार चल रहा है, कुल मिला के नौ रोटेशन कंप्लीट हो गई है, बराबर है। तो क्या समय लगा इसको? लेट से कि टी नाइन समय लगा इसको। अब मैं दसवीं रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने जा रहा हूँ कंटिन्यूशन में, तो मैंने जब टेन रिवॉल्यूशन कंप्लीट कर लिए तो मुझे समय लगा टी टेन। अब ये पूछ रहे हैं मुझे कि लास्ट कंप्लीट रिवॉल्यूशन के लिए समय कितना लगा, तो आखिरी वाली रिवॉल्यूशन कौन सी है? टेंथ नंबर की। तो मैं कैसे निकालूं? दस रिवॉल्यूशन को लगने वाला समय माइनस नौ नौ रिवॉल्यूशन को लगने वाले समय को ये जब सॉल्व कर लूँगा तो मुझे मिलेगा टी लास्ट। क्या सोच रहे हैं, बराबर है? तो बस चल पड़ते हैं इसी बात पे। हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं अभी यूजिंग वापस से वही equation, theta is equal to omega one T plus half alpha T square. ये इक्वेशन का इस्तेमाल हम करने वाले हैं। तो लो पहले for n is equal to nine revolution, तो नौ रिवॉल्यूशन में क्या होता है, two pi into nine is equal to, ये तो ज़ीरो ही है पहला वाला, plus one by two zero point four pi into T nine square. Okay, इससे अब इसको हम सॉल्व करने वाले हैं तो क्या मिलता है, यहाँ पाई से पाई कैंसिल होते हुए दिखाई दे रहा है, और फिर मैं इसको बाजू में लिखता हूँ two into nine divided by, अब ये ज़ीरो पॉइंट फोर है ना, ये नीचे आ गया और जो टू है वो ऊपर इधर में आ गया। अब देख सकते हैं एकदम सरलता के साथ हम इसको सॉल्व करने जा रहे हैं। अब ये टू और ये टू, ये ज़ीरो पॉइंट फोर है, कट गया तो ऊपर टेन बच गया, नाइन इंटू टेन ये हो गया नाइन्टी, मतलब टी नाइन आपको मिला रूट नाइन्टी। अब देखिए रूट नाइन्टी जो है वो तो चलेगा नहीं, यहाँ पे इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो इसका जो स्क्वायर रूट आता है वो आता है nine point four eight six eight second. आप बोलोगे सर आपको डायरेक्ट कैसे पता, आपने सीधे ही लिख लिया। तो भैया दो तरीके से हो सकता है, या तो आपको ये वैल्यू मालूम है, पर ऐसा तो होता नहीं कि हमको ये जुबानी रट के रखे हो, है ना, या फिर आप कैलकुलेटर वगैरह यूज़ करके इसको निकाल के देख रहे हो, बराबर है, पर एग्जाम में तो वो भी अलाउड नहीं। अब स्टूडेंट के लिहाज से देखा जाए तो स्टूडेंट को तो ये वैल्यू उस वक्त में सॉल्व करनी है अपने आप, तो एक ध्यान में रखिए स्टेट बोर्ड को यहाँ पर एक लॉक टेबल मिलता है स्टेट बोर्ड वाले स्टूडेंट्स को, तो वो सेंटर पे लॉक टेबल ले सकते हैं, मंगवा सकते हैं, उनके पास मिल जाता है, उन्होंने जब बोला तो मिल जाएगा, और उसका इस्तेमाल करके ये वैल्यू वो कैलकुलेट कर सकते हैं। रही बात स्टेट बोर्ड वाले के अलावा दूसरे बोर्ड्स के अंदर में जैसे सीबीएसई वगैरह में लॉक टेबल नहीं मिलता, तो वहाँ पे इसको सॉल्व करने का एक दूसरा तरीका है, मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो अगर मेरे पास रूट नाइन्टी है तो मैं इसको बोलूँगा थ्री रूट टेन, करेक्ट है। अब ये थ्री रूट टेन में तो रूट टेन का वैल्यू मालूम ही होना चाहिए आपको, ये होता है थ्री पॉइंट वन सिक्स, ओके। जब आप इसको मल्टीप्लाई कर लोगे ना तो you will get some number, वो हो जाएगा आपका इसका वैल्यू रूट नाइन्टी का वैल्यू, करेक्ट है। पर ये अप्रोक्स रहेगा। हमारा आंसर जो है, आखिरी वाला जो आंसर हमने यहाँ पे बोला हुआ है, ये आंसर नहीं मिलेगा, उस अप्रोक्सीमेशन के साथ हमारा आंसर फाइव टू मिलेगा इतना। पर सीबीएसई में ऐसे ही आंसर चलेगा। पर यहाँ की बात अलग है, यहाँ स्टेट बोर्ड में क्या है, ये पूरे फ्रैक्शन फ्रैक्शन देखने वाले हैं, तो नेचुरली हाँ एक एक बात चलती है, ये जो आखिरी वाला डिजिट है ना ये थोड़ा वेरी हो गया ना तो भी कोई टेंशन नहीं रहता, हाँ ये ध्यान रखना, क्योंकि जब हम यहाँ पे पाई की वैल्यू पुट कर देंगे ना थ्री पॉइंट वन फोर या थ्री पॉइंट वन फोर टू, तो वैसे भी हमारे दो आंसर निकल के आने वाले हैं। फिर आप बोलेंगे विच वन इज़ करेक्ट, तो ऐसा कुछ नहीं होता। आ, जो एज अ वैल्यूअर हमको दोनों ही चेक करने पड़ते हैं, और दोनों चेक करने के बाद में दोनों ही को आंसर देने, दोनों को मार्क देने पड़ते हैं। तो इसमें कोई ऐसी घबराने वाली बात नहीं। अगर आप जीरो पॉइंट फाइव टू भी आपका आंसर आता है आपका यहाँ पे, तो वो नकारा नहीं जाएगा, full credit will be given for that also, ठीक है। पर मैं चाहूँगा कि आप बिल्कुल टेक्स्ट बुक के आंसर के साथ ही चलिए। देखिए लॉग टेबल से ये वैल्यू आपको यहाँ पे मिल जाने वाला है। अब मैं यूज़ करूँगा टेन रिवॉल्यूशन के लिए, for N is equal to ten revolution. अब होगा मेरे पास two pi into ten is equal to, ये तो ज़ीरो है ही, half zero point four pi into T ten, ये दस रिवॉल्यूशन के लिए लगने वाला समय निकालने जा रहे हैं हम। तो वापस पाई के साथ पाई यहाँ पर कैंसिल होते दिखाई दे रहा है। अब ये बन जाएगा two into ten into two divided by zero point four is equal to T ten का स्क्वायर। अब हम इसको कैंसिल करने जा रहे हैं, आप देख रहे हैं ये कैंसिल हो गया, ऊपर में टेन बच गया और ये टेन हंड्रेड, तो टी टेन का मतलब हो गया टेन सेकंड। तो चलो ये दूसरा मिल गया। अभी टी लास्ट निकाल रहे हैं जो हमें निकालने के लिए बोला है, तो इससे निकालना है T ten minus T nine करके, तो टी टेन का वैल्यू टेन सेकंड और ये nine point four eight six eight जो हमने इसके पहले यहाँ पे वैल्यू निकाली थी वो, आप दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे। The difference will be zero point five one three two second. तो ये हमें मिला टी लास्ट, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो इन दिस वे हमने हमारा तीसरा आंसर भी यहाँ पे ले लिया, ये वाला। तो पहला भी आया, ये दूसरा भी आया और ये तीसरा भी आया, ठीक है। तो ये तरीका था प्रॉब्लम नंबर ट्वेल्व को सॉल्व करने का। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया। समझ में आया तो लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और हाँ, अन्य प्रॉब्लम्स की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, जिन्हें बाकी न्यूमेरिकल चाहिए वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से वो लिंक को चूज़ करके वो आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए बाय बाय।